जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel astro aaj में। मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं मकर राशि के मंथली राशिफल यानी दिसंबर साल का अंतिम महीना मकर राशि के लिए कैसा रहेगा, कैसी होगी मकर राशि की धन की, स्वास्थ्य की, परिवार की स्थिति, उनके दाम्पत्य, उनके प्रेम की स्थिति, इसके बारे में इस कार्यक्रम में डिटेल में मित्रों हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले देखा जाए तो मकर राशि वालों के स्वास्थ्य के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो ये कुंडली आ रही है, आप देख रहे हैं मकर राशि की कुंडली है और द्वितीय भाव में शनिदेव विराजमान है, तृतीय भाव में राहु विराजमान है, चतुर्थ भाव में बृहस्पति बैठे हैं। हंस योग का निर्माण दिसंबर में हो रहा है। साथ ही साथ चंद्रमा सप्तम भाव में बैठे हैं, साथ ही साथ मंगल, सूर्य और मंगल लाभ भाव में बैठे हैं। यहाँ रोचक योग बन रहा है। यानी देखा जाए तो दिसंबर के महीने में तीन महत्वपूर्ण योग पंच महापुरुषों में से दिसंबर में मकर राशि में बन रहा है। शश योग बन रहा है, दूसरा आपका हंस योग बन रहा है, तीसरा योग के बारे में बात करें तो रोचक योग बन रहा है। चलिए अब बात करते हैं डिटेल में। सबसे पहले हेल्थ के बारे में बात कर लेते हैं। तो भाई तीन बड़े योग दिसंबर में बन रहे हैं तो हेल्थ कैसे खराब हो जाएगी? हेल्थ आपकी काफ़ी अच्छी रहेगी। इनफैक्ट शनि जो है मकर राशि के द्वितीय स्थान के अंदर बैठ गए हैं, तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो दिसंबर के महीने आप हार्ड वर्क करने वाले हैं, अपने पुराने पेंडिंग काम को आप पूरा करने वाले हैं, यानी खूब मेहनत करने की आप सोच रहे हैं, काम को बढ़ाने की आप सोच रहे हैं, कुछ नई प्लानिंग करने के बारे में आप सोचने वाले हैं और क्रियान्वित भी करेंगे, यानी कुछ ना कुछ आप करने वाले हैं काम को बढ़ाने के लिए। आपका दिसंबर में पूरा फोकस अपने धन कैसे प्राप्त हो, साथ ही साथ आ, काम कैसे बढ़े, इस पे आपका लगेगा, क्योंकि लगन के स्वामी द्वितीय भाव में बैठे हैं। धन की स्थिति के बारे में बात करें तो धन की स्थिति में तो शनिदेव शश योग बना रहे हैं। पूरा दिसंबर का महीना एक तारीख से लेकर इकतीस दिसंबर तक बहुत अच्छा रहने वाला है, यानी लक का जबरदस्त आपको साथ मिलेगा। आपको बस मेहनत करके अगर आपका धन रुका हुआ है तो आपको क्लाइंट को फ़ोन करना है या जिन्होंने धन लिया उनको फ़ोन करना, आपको धन मिल जाएगा। और साथ ही साथ दिसंबर के महीने में अचानक कोई बड़ी डील से आपको धन लाभ प्राप्त हो सकता है। धन का फ्लो वैसे दिसंबर के महीने में पूरा का पूरा दिसंबर बहुत ही अच्छा रहने वाला है। और 20 दिसंबर से लेकर और 30 दिसंबर के बीच में आपका थोड़ा खर्चा भी बढ़ेगा। मोबाइल, लैपटॉप या उपकरणों पे आप कुछ धन खर्च करेंगे या खुद ही ले लेंगे, ऐसा योग नजर आ रहा है 20 से 30 के बीच में। कुल मिला के धन के लिए मकर राशि के लिए दिसंबर का महीना काफ़ी अच्छा है। इसी प्रकार से परिवार भाव के बारे में बात करें तो दिसंबर में बृहस्पति चतुर्थ भाव में बैठे हैं और बृहस्पति जब चतुर्थ भाव में बैठ जाते हैं तो दिसंबर में परिवार के अंदर शांति का माहौल रहेगा। परिवार में भाई बहन या परिवार में जितने सदस्य हैं उनमें से कोई ना कोई आपको करियर से संबंधित, अपने काम से संबंधित खुशखबरी देने वाला है, उसके लिए तैयार रहिएगा। दिसंबर में आपको परिवार के सदस्य से कोई खुशखबरी मिल सकती है। साथ ही साथ दिसंबर के महीने में आप फैमिली को टूर करवा सकते हैं, नदी पहाड़ों की यात्रा के योग नजर आ रहे हैं, यानी कि फैमिली के साथ में आप नदी पहाड़ों की यात्रा करने वाले हैं। आप बात कर लेते हैं मकर राशि वाले उनकी जिनकी संतानें हैं। तो संतान में भी देखा जाए तो संतान भाव के स्वामी यानी पंचम, जो सेकंड, जहां सेकंड लिखा है, पंचम भाव के स्वामी शुक्र, शुक्र दसम स्थान में तुला राशि में बैठे हैं, केंद्र त्रिकोण राशि के अंदर बैठे हैं और साथ ही अपनी खुद के घर के अंदर बैठे हैं और कहीं ना कहीं मालव्य योग बना रहे हैं। तो चाहे छोटी संतान है चाहे बड़ी संतान है, एक तारीख से लेकर इकतीस दिसंबर तक देखा जाए, आ, छोटी संतान है तो एजुकेशन बढ़िया है, पूरा दिसंबर का महीना एजुकेशन के लिए अच्छा रहेगा। बड़ी संतान है तो करियर के, के लिए में कोई बड़ी अचीवमेंट हाथ आएगी। करियर में बड़ी संतान जो 18 से उम्र की संतान है वो बताएंगे आपको कि हमें कुछ नया प्रोजेक्ट मिल सकता है, नया करियर का ऑफर आ रहा है। और संतान के रुके हुए काम भी दिसंबर के अंदर संपन्न होने को के योग बनते हैं, यानी बनने के योग बनते हैं। साथ ही साथ जो आपकी बड़ी संतान है उनको वो कोई मोबाइल, कोई उपकरण, कोई लैपटॉप लेने वाले हैं, उसका भी योग दिसंबर के महीने में शुक्र के मालव्य योग से बन रहा है। तो कुल मिला के संतान के लिए भी दिसंबर का महीना अच्छा है। और मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं कि ये जो हम मंथली राशिफल बताते हैं ये जनरल प्रेडिक्शन पे आधारित है। यदि आप काफ़ी काफ़ी समय से देख रहे हैं और साल आ गया और अंतिम महीना आने वाला है और सोल्यूशन आपको आपकी प्रॉब्लम का मिल नहीं रहा है, तो भाई आपको seven two one zero one two four two eight nine पे व्हाट्सएप करके date of birth, time of birth, place of birth और अपना प्रश्न लिख के मुझे भेजना पड़ेगा और टेलीफोनिक आपको राय लेनी पड़ेगी। जिस प्रकार छोटी मोटी बीमारियां होती हैं ना मित्रों, जैसे ईएनटी, पेट की छोटी मोटी समस्या होती है तो हम केमिस्ट से दवाई ले लेते हैं, लेकिन अगर हमें ज़्यादा प्रॉब्लम है और हमारी प्रॉब्लम छोटी मोटी उपाय से ठीक ना हो रही हो तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर से टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट लेते हैं। इसी प्रकार से यदि ये जो हम बता रहे हैं ये जनरल प्रिडिक्शन है, अगर आपको लगता है कि इससे हमें हमारा काम नहीं चल रहा है, कुछ ट्वेंटी थर्टी परसेंट ऐसे लोग होंगे जिनका काम नहीं चल रहा होगा, तो उनको भाई कुछ नहीं करना, आपको अपनी कुंडली दिखानी है, तभी आपका कुछ समाधान निकल पाएगा।
अब बात कर लेते हैं स्टूडेंट के बारे में। तो मकर राशि वाले जितने भी स्टूडेंट हैं वो याद रखें, एक तारीख से लेकर और इकतीस दिसंबर यानी पूरा का पूरा दिसंबर का महीना अचानक आपके अंदर एक ऊर्जा आ जाएगी। आप जिम करने लगेंगे, व्यायाम योगा करने लगेंगे, इसका शौक आपके अंदर दिसंबर से जागृत होगा। साथ ही साथ कुछ विद्यार्थी मोबाइल, वस्त्र, शॉपिंग भी करने वाले हैं और कुछ हिल स्टेशन भी जाने वाले हैं, यानी विद्यार्थियों का दिसंबर का महीना ठीक है। अब बात कर लेते हैं मकर राशि वाले उनकी जो नौकरी करते हैं। तो नौकरी वालों के लिए देखा जाए तो एक तारीख से लेकर इकतीस दिसंबर यानी पूरा दिसंबर का महीना ताबड़तोड़ परिवर्तन वाला रहेगा। पहला परिवर्तन स्थान परिवर्तन, नया प्रोजेक्ट चेंज का योग आपका नजर आ रहा है। साथ ही साथ जो स्थान परिवर्तन होगा, जो प्रोजेक्ट चेंज होगा, उससे आप खुश नहीं होंगे, यानी अनचाहा स्थान परिवर्तन, अनचाहा प्रोजेक्ट चेंज होगा, जिससे आपको थोड़ा टेंशन रहेगी। साथ ही साथ जो नौकरी करते हैं मकर राशि वाले, दिसंबर में ऑफिस के अंदर झूठ ना बोले या बहाने ना बनाए, नहीं तो आप पे वो भारी पड़ सकता है। आपके झूठ, आपके बहाने पकड़े जा सकते हैं, जिससे ग्लानि हो सकती है। तो इसलिए झूठ का और बहानों का सहारा दिसंबर में कम लेना है। बुध है कमजोर भाई। अब बात कर लेते हैं मकर राशि वाले लोगों के दाम्पत्य जीवन के बारे में। तो दाम्पत्य जीवन में देखा जाए तो चंद्रमा स्वराशि सप्तम भाव में बैठे हैं। पहले पति पत्नी के, पहले प्रेमी प्रेमिका के बारे में बात कर लेते हैं, यानी इंग्लिश में इसे लव कपल कहा जाता है। तो भाई दिसंबर का महीना नॉर्मल है, जैसा वर्क करते हैं वैसा ही रहेगा। हाँ, दिसंबर के महीने में नदी समुद्र की यात्रा आप दोनों कर सकते हैं। इसका योग चंद्रमा क्योंकि सप्तम भाव में है, पानी का कारक होता है, तो वो बन रहा है। पति पत्नी के बारे में बात करें तो भाई ये जो चंद्रमा होता है ये माता पिता का भी कारक होता है। तो पार्टनर के कुछ समय के लिए अपने मायके जाने के या अपने घर जाने के दिसंबर के महीने में योग बन रहे हैं, क्योंकि चंद्रमा पानी का भी कारक होता है, माता पिता का भी कारक होता है। अब हम बात कर लेते हैं मकर राशि वाले उनकी जो व्यापार करते हैं। तो भाई यहाँ पर भी शुक्र दशम स्थान में बैठे हैं, मालव्य योग बना रहे हैं, यानी एक तारीख से लेकर इकतीस दिसंबर पूरा दिसंबर का महीना बहुत अच्छा है। एक तो शुरुआत में ही, यानी इस महीने की शुरुआत एक तारीख से लेकर दस दिसंबर में आपको कोई बड़ा ऑर्डर, बड़ी खुशखबरी, बड़ी डील आपकी बन सकती है, बड़ी चीज़ के लिए आपको बुलाया जा सकता है। पूरा दिसंबर का महीना काम में तेजी रहेगी। ऑफिस के अंदर किसी खुशखबरी को लेकर या एम्प्लॉय की या आपकी खुशखबरी को लेकर ऑफिस के अंदर केक कटेगा, मिठाई बटेगी। तो कुल मिला के दिसंबर का महीना दुकानदार, व्यापारी वर्ग के लिए लाभ लाभ लाभकारी रहने वाला है। मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।